हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Amit Moto vlogs के अंदर। आई होप आप सभी ठीक होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे tvs की ओर से आने वाली zeepeline 125 cc bike के बारे में। ये दोस्तों 125 cc सेगमेंट में एक ऐसी बाइक रहने वाली है जिसमें आपको काफ़ी Advance features के साथ में काफ़ी अच्छा लुक देखने को मिल जाएगा और पूरा स्पोर्टी लुक मिलने वाला है इसके अंदर। अपन बात करेंगे इस वीडियो के अंदर कि इसे अब कब तक लॉन्च कर दिया जाएगा इंडियन मार्केट के अंदर और इसमें क्या-क्या features मिलने वाले हैं और सबसे बड़ी बात इसका प्राइस कितना रहने वाला है, वो सभी इसी वीडियो में अपन जानेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लुक्स की बात करी जाए तो लुक काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी देखने को मिलेगा, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी रहने वाला है। वहीं पे बात करी जाए इसके लाइटिंग सेटअप की, तो भाई इसमें आपको फ्रंट के अंदर यूनिक डिज़ाइन में आपको हेडलाइट देखने को मिलेगी एलईडी के अंदर, और साथ ही जो इसकी टेल लाइट रहने वाली है वो भी आपको एलईडी में मिल जाएगी। दोस्तों इंडिकेटर काफ़ी ज़्यादा स्मूथ रहने वाले हैं, वो भी एलईडी के अंदर। ओवरऑल बात करें तो पूरा सेटअप आपको एलईडी में देखने को मिलेगा। इंजन के बारे में बताऊं तो इंजन आपको इसमें 124.8 सीसी का एयर कूल इंजन देखने को मिलेगा, जो कि B S six phase two वाला इंजन रहने वाला है, जो कि एफ डी टू सेंसर पे वर्क करता है और ई ट्वेंटी कैपेबल भी रहेगा दोस्तों, यानी 20% इसमें एथेनॉल भी आप यूज़ में ले पाएंगे। पावर कैपेसिटी के बारे में बताऊं तो 11.2 बी एच पी तक की इंजन पावर प्रोड्यूस कर देगा। वहीं पे ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में बात करी जाए तो इसमें आपको सिंगल चैनल एबीएस के साथ में side stand cut off sensor भी देखने को मिलेगा दोस्तों। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके मीटर कंसोल के बारे में, तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा मीटर देखने को मिलेगा जो कि 7 इंच का रहने वाला है। फुली डिजिटल मीटर देखने को मिल जाएगा टीएफटी कलरफुल डिस्प्ले के साथ में, जिसमें आपको ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी तो देखने को मिलेगी ही, इसी के साथ में जीपीएस भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। बाकी बेसिक से इन्फॉर्मेशन तो रहने ही वाले हैं। सस्पेंशन के बारे में बताऊं तो दोस्तों इसमें फ्रंट में आपको यूएसडी सस्पेंशन और रियर में आपको मोनोशॉक्स के सस्पेंशन देखने को मिल जाएंगे। बाकी दोस्तों इसमें आपको दो राइडिंग मोड्स भी मिलने वाले हैं, साथ ही यूएसबी चार्जिंग पॉइंट जैसे features भी आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे। ये गाड़ी 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में आएगी दोस्तों। बाकी दोस्तों इसके माइलेज के बारे में बात करी जाए तो इसमें आपको 45 से 50 के एमपीएल तक का माइलेज देखने को मिल जाएगा और ये गाड़ी आपको केवल सेल्फ स्टार्ट के साथ में देखने को मिलेगी, इसमें आपको किक का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। और दोस्तों TVS Raider 125 cc से काफ़ी अलग बाइक रहने वाली है, क्योंकि दोनों बाइक में features के मामले में काफ़ी ज़्यादा अंतर है और प्राइस के मामले में तो काफ़ी ही ज़्यादा अंतर है दोस्तों। प्राइस बताऊं इस गाड़ी का तो आपको देखने को मिल जाएगा 1,55,000 से 1,60,000 रुपये के बीच में, जो कि इस गाड़ी का ऑन रोड प्राइस रहने वाला है। अब दोस्तों इतना प्राइस इसलिए मिल रहा है क्योंकि इसमें काफ़ी Advance features दे दिए गए हैं, जैसे कि आपको इसमें यूएसडी सस्पेंशन मिल रहा है, सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिल रहा है और इंजन भी काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रहा है, मीटर कंसोल 7 इंच का मिल रहा है। काफ़ी अच्छे features दिए गए हैं दोस्तों, इस वजह से आपको थोड़ा प्राइस एक्सपेंसिव देखने को मिल जाएगा।
और बात करी जाए दोस्तों इसके launch date के बारे में तो कंपनी इसे लॉन्च कर देगी मार्च 2025 के अंदर। अभी तक दोस्तों यही तारीख निकल के आ रही है लीक्स के अंदर से कि मार्च 2025 तक इसे लॉन्च कर दिया जाएगा इंडियन मार्केट में। हालांकि ग्लोबल मार्केट में ये चल रहे हैं, अब आपको काफ़ी जल्दी इंडियन मार्केट में भी देखने को मिलेगी। थोड़ी सी एक्सपेंसिव बाइक है दोस्तों प्राइस के मामले में, लेकिन अगर आपका बजट है 160 लेने का अपाची तो ये बाइक ले सकते हैं। मैं आपको कंसीडर कर रहा हूँ दोस्तों। बाकी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।